जय श्री राम मेरे सभी भाइयों को। तो एनाबॉलिक्स में सबसे अच्छा एनाबॉलिक कौन सा है जो आप लोग यूज कर सकते हैं बॉडी रिकम्पोजिशन के लिए? बीइंग अ कोच मेरे को आए दिन ऐसी क्वेरी आती है जहां पे लोगों को fat लॉस करना है, at the same time they want to build more muscle mass. कोई ही एक ऐसा पर्सन होगा जिसको fat लॉस करते हुए मसल बिल्ड नहीं करना है। मोस्टली लोगों को fat लॉस के साथ मसल बिल्ड करना है, उसे हम बोलते हैं बॉडी रिकम्पोजिशन। तो उसके लिए बेस्ट एनाबॉलिक कौन सा है आज इस वीडियो में मैं आपको बताता हूँ। So guys, for online training and consultation आप मुझे Instagram पे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, सब कुछ पेड रहता है। और डाइटरी Supplements के लिए भी वहीं पे मुझे मैसेज कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में आपको यूजर नेम मिल जाएगा, Mohit parwana fitness. Okay, सो देखिए, कोई भी एक ऐसा एनाबॉलिक जो लंबे टाइम तक आप अगर यूज कर सकते हैं विद सेफ्टी प्रोफाइल, वो आपके लिए बेस्ट होता है। लेकिन आज की डेट में लोगों को मेहनत नहीं करनी। अगर मैं आपको बोल दूं यहाँ पे टेस्टोस्टेरोन सबसे सेफ है और आप उसको लंबे समय तक अपनी जो ब्लड मार्कर्स है उसको विदाउट इम्पैक्टिंग लंबे समय तक चला सकते हैं, तो लोग क्या करेंगे, मेहनत इतनी नहीं करेंगे, क्योंकि उसके साथ आपको मेहनत करनी पड़ेगी, कार्ब साइकिलिंग करनी पड़ेगी, डाइट करनी पड़ेगी, वर्कआउट ऑन पॉइंट रखना पड़ेगा। बट लोग ऐसा करना नहीं चाहते। इस वीडियो में जो मैं आपको कंपाउंड बताऊंगा वो है ट्रेन, ठीक है। मैं यहाँ ये नहीं बोल रहा कि आपको ट्रेन पे मेहनत नहीं करनी है, बट आजकल जितने भी आप Instagram इन्फ्लुएंसर देख रहे हो वो ट्रेन ही यूज कर रहे हैं, तभी वो आप देखते हो इतनी अच्छी कंडीशन में रहते हैं तो कुछ खाने के बावजूद भी। ट्रेन एक ऐसा कंपाउंड है जो बॉडी रिकम्पोजिशन के लिए आइडियल कंपाउंड है, लेकिन इसके साइड इफेक्ट्स बहुत ज़्यादा हैं जो मैं आगे आपको बताता हूँ। सो बॉडी रिकम्पोजिशन में क्या होता है कि आपको fat लॉस करना, आपकी बॉडी में fat ज़्यादा है, पेट बाहर है, मसल मास कम है, तो ये क्या करता है, आपकी एक्सट्रीम कैलोरी डेफिसिट पे fat भी लॉस करता है और आपका आई जी एफ वन बढ़ाता है, जो आई जी एफ वन है one of the number one hormone in the body जो मसल बिल्ड करता है। तो एक्सट्रीम कैलोरी डेफिसिट पे भी हो अगर, स्टिल ये आपका मसल बिल्ड करेगा। मैं अपने काफ़ी सारे क्लाइंट्स के प्लान में तब ट्रेन को इंट्रोड्यूस करता हूँ जब उनका प्रेप चल रहा है, अदरवाइज मैं ट्रेन को इंट्रोड्यूस नहीं करता। बट लड़के आजकल I don't know क्यों यूज कर रहे हैं, ये बहुत ही टॉक्सिक कंपाउंड है। सो ट्रेन क्या करता है, आई जी एफ वन बढ़ाता है, मसल प्रोटीन सिंथेसिस बढ़ाता है, आपकी जो ग्लूकोज की अपटेक है वो बढ़ा देगा, ठीक है, आपको बॉडी को पंप रखता है, मसल बिल्ड करता है, fat लॉस करता है, ठीक है। और इसके बेनिफिट्स जो हैं, जो मैंने आपको बताया, ये कुछ इसके बेनिफिट्स हैं, ठीक है। लेकिन अगर मैं इसके नुकसान आपको बताऊं तो ये आपकी स्लीप के लिए अच्छा नहीं है, अग्रेशन बढ़ाता है, लिपिड पैनल के लिए अच्छा नहीं है, ब्लड प्रेशर को बढ़ाता है, आपकी डाइजेशन में थोड़ी प्रॉब्लम करता है, ठीक है। एट द सेम टाइम आपको रॉयड रेज जो होती है ना, जो बोलते हैं रॉयड रेज, वो यही कंपाउंड आपको सबसे ज़्यादा देता है। आपके रिलेशनशिप में प्रॉब्लम करेगा, ठीक है। आप बॉडी तो बन रही होगी, मेंटली तब भी प्रॉब्लम में रहेंगे, आपको लगेगा सारी दुनिया एज होल है, ठीक है, आपको कोई पसंद नहीं आएगा, जो कि अगर आप रिलेशनशिप में हैं तो आपके लिए ठीक नहीं है। ये मैं आपको टू द पॉइंट वीडियो बता रहा हूँ, इसमें बताने के लिए बहुत कुछ और हो सकता है। उसके लिए मेरे साथ लोग ट्रेनिंग लेते हैं, मेरी कंसल्टेशन कोचिंग में आते हैं, जहाँ पे मैं उनको एक एक घंटा फ़ोन पे भी बात करता हूँ, तो एनाबॉलिक्स के बारे में प्रॉपरली सिखाता हूँ। लोग सर्टिफिकेशन करवाते हैं, बट मैं ऑन फ़ोन कॉल लोगों को सिखाता हूँ। ये चैनल पूरा एजुकेशन के लिए है, ठीक है। मैं एजुकेट करता हूँ लोगों को ताकि वो बेटर डिसीजन ले पाए। मैं खुद से भी क्लाइंट्स को ट्रेन रेकमेंड नहीं करता अनलेस एंड अनटिल वो लास्ट के कुछ हफ्ते उनके प्रेप के बचे हैं, तब हम ट्रेन को इंट्रोड्यूस करते हैं वो मेडल के लिए, ठीक है। ऐसे हम <laughs> सारा साल ट्रेन को यूज़ नहीं करते। तो यही एक ऐसा कंपाउंड है जो बॉडी रिकम्पोजिशन करता है, ठीक है। आजकल जो Instagram पे बॉडी रिकम्पोजिशन कर रहे हैं वो ट्रेन से ही करते हैं, ठीक है। वो खा भी इतना कुछ रहे हैं, स्टिल उनकी बॉडी फैट लॉस हो रही है और मसल गेन कर रहे हैं, तो ट्रेन ही वो ऐसा कंपाउंड है। एनाबॉलिक्स तो बहुत सारे हैं, लेकिन जो ट्रेन है this is one of the worst and best compound at the same time. देखो, मैं पर्सनली ट्रेन यूज़ नहीं करता अनलेस एंड अनटिल मैं कम्पीट करूँ, बट ट्रेन मुझे तो बिल्कुल भी सूट नहीं होता। I don't know लोग किस तरह इसको टॉलरेट करते हैं, बॉडी टू बॉडी डिफर करता है, बट मैंने आपको बता दिया इसके साइड इफेक्ट्स बहुत ही ज़्यादा खतरनाक है। और अगर आपको लग रहा है कि साइड इफेक्ट्स मैं बोल रहा हूँ तो शायद आपको नहीं होंगे, ट्राई करके देख लो। अगर आपको साइड इफेक्ट्स हुए वो इतने खतरनाक वाले होंगे कि हो सकता है आप दोबारा ट्रेन को यूज़ ना करो। ओके, सो आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। और जानना है तो comments करो, आगे मैं और इस तरीके की वीडियोस लेके आता रहूँगा। Stay sexy.